हेलो एवरीवन, BIO-FACTORY के इस वीडियो लेक्चर में आज हम बात करने जा रहे हैं Eukaryotic Cell की। तो देखते हैं ओवरव्यू Eukaryotic Cell का। तो सबसे पहले Eukaryotic Cell है क्या? जैसा कि हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि Eukaryotic Cell मीन्स एक ऐसी सेल जिसका न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड हो, है ना। यू मीन्स होता है वेल, कैरियन मीन्स होता है nucleus, means having well developed क्या न्यूक्लियस होना चाहिए। किसी भी सेल में अगर वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस है तो ये सेल Eukaryotic Cell कहलाती है और इसकी एग्जाम्पल के तौर पर एनिमल एंड प्लांट सेल को हम लेते हैं। अब वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस क्या है? एक ऐसा न्यूक्लियस जो दो लेयर से घिरा हुआ हो, है ना। ये लेयर कहलाती हैं कैरियोथीका या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अंदर एक लिक्विड भरा हुआ दिखाई देगा जिसे हम कैरियोलिम्फ कहेंगे या न्यूक्लियर फ्लूइड। ये, ये जो दिखाई दे रहा है ये क्रोमेटिन नेट है, क्रोमेटिन नेट हमें देखने को मिल रहा है और अंदर राउंडेड स्ट्रक्चर एक या एक से अधिक हो सकते हैं, ये न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियस अगर ये सारी चीजें हैं तो ये है वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस का डायग्राम। और इस तरह का न्यूक्लियस जिस भी सेल में प्रेजेंट होगा वो सेल्स Eukaryotic Cell कहलाएँगी। ठीक, अब Eukaryotic Cell के ओवरव्यू को देखें कि Eukaryotic Cell में क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले Eukaryotic Cell में दो चीजें देखने को मिलेंगी। कोई भी Eukaryotic Cell है उसमें हमें दो चीजें देखने को मिलेंगी। पहली चीज है सेल इन्वेलोप, मतलब सेल जिन चीजों से घिरी हुई है, इन्वेलोप। और दूसरा चीज, दूसरा चीज है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म। अब सेल इन्वेलोप की अगर सेल इन्वेलोप की अगर बात करें तो सेल इन्वेलोप में दो, दो चीजें आती हैं। The first is cell wall, जो केवल प्लांट सेल में प्रेजेंट रहेगी, और दूसरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये इसे सेल मेम्ब्रेन भी बोल, बोला जाता है। ये एनिमल प्लांट दोनों ही तरह की सेल में प्रेजेंट रहेगी। दूसरा प्रोटोप्लाज्म है। तो प्रोटोप्लाज्म है क्या? सेल के अंदर जितना भी लिक्विड भरा है इंक्लूडिंग न्यूक्लियस, वो सारा का सारा प्रोटोप्लाज्म कहलाता है। न्यूक्लियस को भी इंक्लूड करें, करें तो ये इस प्रोटोप्लाज्म के दो पार्ट, दो पोर्शन है। पहला पोर्शन इसका न्यूक्लियस और दूसरा पोर्शन इसका साइटोप्लाज्म। न्यूक्लियस ये वाला स्ट्रक्चर, इसके अलावा जित, जितना और चीज है जो लिक्विड है या जो ऑर्गेनली प्रेजेंट है वो सारा का सारा रहता है साइटोप्लाज्म में। अब साइटोप्लाज्म में अगर केवल लिक्विड वाले पोर्शन को देखें, है ना, फिर इसको अगेन डिवाइड किया गया साइटोप्लाज्म को।
साइटोप्लाज्म में लिक्विड वाले पोर्शन को, केवल लिक्विड वाले पोर्शन को देखें तो ये कहलाएगा हाइलोप्लाज्म, केवल लिक्विड वाला पोर्शन उसका हाइलोप्लाज्म। और उसके अलावा जो देखे दिखाई देगा, है ना, लिक्विड वाले पोर्शन को हटा दें तो उसके अलावा जितना भी चीज दिखाई देगा ये कहलाएगा साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स। इस साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर में दो चीजें आ सकती हैं, फिर से साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में दो चीजें आ सकती हैं। ध्यान दें, बड़ा सिंपल है, कोई कठिन नहीं है। एक आएगा साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स, जितनी भी ऑर्गेनेल सेल के अंदर प्रेजेंट रहती हैं, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स, है ना, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स आएँगे। और सेल इंक्लूजन दूसरा आएगा, सेल इंक्लूजन। जैसे सेल इंक्लूजन की अगर बात करें, जैसे वैक्यूल्स है या रिजर्व फूड है, गैसेज हैं, रिजर्व फूड हैं या गैसेज हैं, वो सेल इंक्लूजन में आ जाएँगे। अब साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल में ये कौन कौन सी ऑर्गेनेल साइटोप्लाज्म प्रेजेंट रहती हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्जी बॉडी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, लाइसोसोम है या प्लास्टिड्स हैं, ये सारा का सारा कहलाता है साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल। और इंक्लूजन में आएगा रिजर्व फूड या जो गैसेस हैं वो आएँगे सेल इंक्लूजन में। और साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल में mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, lysosome और प्लास्टिड। तो ये एक ओवरव्यू है Eukaryotic Cell का। तो Eukaryotic Cell में सेल एनवेलोप और प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट रहेगा। प्रोटोप्लाज्म हम कहते हैं न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म को इंक्लूड करके। सेल एनवेलोप में सेल वॉल जो only present in the plant cell और plasma membrane present in both animal and plant cell. Protoplasm को डिवाइड किया गया न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म में। न्यूक्लियस तो ठीक ही है, ये वाला स्ट्रक्चर है। साइटोप्लाज्म में हाइलोप्लाज्म जो लिक्विड वाला स्ट्रक्चर है हाइलोप्लाज्म कहलाएगा। और उसके अलावा जो भी चीज़ें साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहेंगी, चाहे वो ऑर्गेनेल्स हो चाहे सेल इंक्लूजन हो, वो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स कहलाएँगे। तो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर में कुछ ऑर्गेनेल्स आएँगे जैसे mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, lysosome, plastid, इसके अलावा और भी। और सेल इंक्लूजन में रिजर्व फूड और गैसेस या जो मिनरल्स वगैरह हैं वो कुछ वो आ जाएँगे, ये सेल इंक्लूजन कहलाएँगे। क्लियर? तो ये एक ओवरव्यू है Eukaryotic Cell का। अब इसी में, इसी में थोड़ा सा हम इंक्लूड करें तो ये जो ऑर्गेनेल्स होते हैं तीन तरह के होते हैं। जो सेल ऑर्गेनेल्स हैं, जो साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स है, ये तीन तरह के हैं। इसी में इंक्लूड कर देता हूं मैं।
सेल ऑर्गेनेल्स तीन तरह के कौन कौन से हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि इसमें से क्वेश्चन बनता है जिसमें मेम्ब्रेन नहीं है, नॉन मेम्ब्रेनस कहते हैं। नॉन मेम्ब्रेनस, जिस ऐसे ऑर्गेनेल्स जिनमें किसी तरह की कोई मेम्ब्रेन नहीं है, ये कहलाएँगे नॉन मेम्ब्रेनस। दूसरे सिंगल मेम्ब्रेनस, सिंगल मेम्ब्रेनस, और तीसरे डबल मेम्ब्रेनस। ये तीन तरह के ऑर्गेनेल्स हैं, नॉन मेम्ब्रेनस, सिंगल मेम्ब्रेनस और डबल मेम्ब्रेनस। तो आइए देखते हैं ये इसमें से नॉन मेम्ब्रेनस कौन कौन से हैं, सिंगल मेम्ब्रेनस कौन कौन से हैं और डबल मेम्ब्रेनस कौन से हैं। नॉन मेम्ब्रेनस की अगर बात करें तो सबसे पहला आता है राइबोसोम। ध्यान से सीख लीजिएगा इन्हें, बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉन मेम्ब्रेनस में आता है सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम भी इसको कहते हैं, है ना। तो राइबोसोम और सेंट्रियोल, और इसके अलावा न्यूक्लियोलस, ये न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियोलस है, लिटिल न्यूक्लियस के नाम से इसको जानते हैं, तो इसमें भी, इसकी भी अपनी कोई मेम्ब्रेन नहीं है, न्यूक्लियोलस। ठीक। सिंगल मेम्ब्रेन की बात करें, ऐसे ऑर्गेनेल जो केवल एक मेम्ब्रेन से घिरे हुए हैं, जैसे आप न्यूक्लियस देख रहे हैं दो मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है, तो सिंगल मेम्ब्रेन की बात करें तो endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, ये सिंगल मेम्ब्रेनस होंगे, और इसके अलावा वैक्यूल, वैक्यूल भी। डबल मेम्ब्रेनस की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और इसके अलावा न्यूक्लियस। और ध्यान रखेंगे ये तीन ऑर्गेनेल्स ऐसे हैं जिनमें अपना डीएनए पाया जाता है, तो ये इन तीन ऑर्गेनेल में अपना डीएनए भी पाया जाता है। तो ये सेमी सॉरी न्यूक्लियस में तो डीएनए होता ही है, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी डीएनए पाया जाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट को हम सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल्स के नाम से भी जानते हैं। तो बहुत सारे क्वेश्चन इस ओवरव्यू से बनते हैं, तो आप इसको ध्यान से देखिए। वीडियो में बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।